हेलो फ्रेंड्स, हमारे आज के इस वीडियो में आपका स्वागत है। आजकल कुछ न्यूज़ चैनल्स ब्रेकिंग न्यूज़ के नाम पर बहुत बार छोटी घटना को भी बड़ा चढ़ा कर दिखाते हैं और कई बार खास घटना या मुद्दों को आम न्यूज़ भी नहीं मानते। आज हम बात करेंगे एक ऐसी ब्रेकिंग न्यूज़ के बारे में जिसने एक ऐतिहासिक घटना का अंदेशा पहले से ही लगाकर दुनिया को भी इसकी जानकारी समय से पहले दी थी। तो वीडियो में हमारे साथ बने रहे। एक बार 28 अगस्त 1939 के दिन Clare Hollingworth नाम की एक ब्रिटिश महिला, जो ब्रिटेन के न्यूज़पेपर द Daily Telegraph की रिपोर्टर थी, वो Poland के केटोवाइस नाम के शहर गई और वहां पर British consulate John Anthony Thwaites से मिली। जॉन एंथनी ट्वेट्स वहां का उपराजदूत था। Clare Hollingworth को Poland और Germany की बॉर्डर पर रिपोर्टिंग करने के लिए जाना था, इसलिए उसने जॉन एंथनी ट्वेट्स की मोटर कार और ड्राइवर दोनों मांगे, क्योंकि उपराजदूत की गाड़ी को कोई रोकता नहीं है और इसकी कोई चेकिंग नहीं होती है। इसलिए Clare Hollingworth ने सोचा कि अगर वो उप राजदूत की गाड़ी में जाएगी तो वो अपना काम बिना किसी परेशानी के कर सकेगी। Poland का यह केटोवाइस शहर जर्मन बॉर्डर के बहुत पास था। जब Clare Hollingworth Germany और Poland की बॉर्डर पर पहुंची तो उसने देखा कि इलाके में बहुत सारे पर्दे लगा कर रखे थे ताकि पीछे की पहाड़ी और नीचे वाले मैदानी हिस्सों को ढक कर रखा जाए। लेकिन अचानक तेज हवा ने उस पर्दे को थोड़ा सा खोल दिया तो उसके पीछे का दृश्य देखकर Clare Hollingworth पूरी तरह चौंक गई थी। क्लेयर ने देखा कि पर्दे के पीछे मैदानी इलाकों में बहुत सारे नाजी सिपाही, मिलिट्री ट्रक्स, टैंक्स और उसके अलावा बहुत बड़ी मात्रा में और भी बहुत सारे हथियार वहां पर जमा किए गए थे। टैंक की जो मेन गन होती है वो भी Poland बॉर्डर की तरफ रखी गई थी। असल में हिटलर Poland पर कब्जा करना चाहता था। अगले दिन 29 अगस्त 1939 द Daily Telegraph में यह न्यूज रिपोर्ट हुई जिसकी हेडलाइंस थी कि Poland के मोर्चे पर 1000 जर्मन टैंक्स खड़ी है और वो तेज हमले के लिए तैयार है। ये रिपोर्टिंग 28 अगस्त को ही क्लेयर ने ही अपनी न्यूज़पेपर द Daily Telegraph के लंदन स्थित ऑफिस में कर दी थी। तब तक क्लेयर भी वापस केटोवाइस आ चुकी थी और इस रिपोर्टिंग के ठीक चौथे दिन फर्स्ट सितंबर 1939 को Germany ने Poland के केटोवाइस शहर पर हमला कर दिया था। उस समय Clare Hollingworth केटोवाइस शहर में ही थी। इस हमले की खबर क्लेयर ने Poland की राजधानी वॉर्सो में स्थित ब्रिटिश एम्बेसी को की। तब एम्बेसी के कर्मचारी को विश्वास नहीं हुआ। अपनी बात साबित करने के लिए क्लेयर ने फोन का रिसीवर खिड़की के बाहर की तरफ रखा ताकि एम्बेसी के उस कर्मचारी को जर्मन टैंक और सिपाहियों की आवाज साफ साफ सुनाई दे। और Germany के इसी हमले के साथ World War II की भी शुरुआत हो चुकी थी। आपको अगर आज का वीडियो अच्छा लगा हो, हमारी मेहनत अच्छी लगी हो, तो इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ शेयर करें। और अगर ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो देखना चाहते हैं तो हमारी चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल आइकन बटन दबा दें। बहुत जल्द एक और इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ मिलते हैं। अभी के लिए इतना ही। Have a good day.